अक्टूबर 2022 का रिजल्ट कब आएगा एंड अप्रैल 2023 के स्टूडेंट्स के लिए आज के इस वीडियो के अंदर बहुत बड़ी अपडेट है। साथ ही मैं कुछ गुड न्यूज़ बताने जा रहा हूँ, प्लीज इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि कोई भी टॉपिक आपसे मिस ना हो जाए। मैं मनीष वर्मा, आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पे। इस टाइम सबसे बड़ी प्रॉब्लम अक्टूबर 2022 के रिजल्ट को लेकर है, जिसके वजह से एनएस के काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बहुत ज़्यादा एंग्जाइटी में हो गए हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने आगे एडमिशन भी ले लिया है और अभी तक nios बोर्ड का रिजल्ट डिक्लेयर ही नहीं किया गया है। इसलिए काफ़ी सारे बच्चों ने नेगेटिव कमेंट्स करा है और आप सबके ये कमेंट्स बेकार नहीं गए। इन सभी का मैंने स्क्रीनशॉट लिया और nios बोर्ड के रिजल्ट डिपार्टमेंट को सेंड किया ताकि उनको भी ये पता चले आखिर ये ग्राउंड लेवल की जो प्रॉब्लम है क्या चल क्या रही है। इनका कहना है कि इसी वजह से nios बोर्ड की जो वैल्यू है वो कम हो जाती है, ना एग्जाम टाइम पे, ना रिजल्ट टाइम पे, ना बुक्स टाइम पे। तारीख पे तारीख देकर बच्चों की जो एंग्जाइटी लेवल है ये nios बोर्ड ने ऑलरेडी बढ़ा रखा है। अगर आप देखोगे तो सीबीएसई बोर्ड या रेगुलर के स्टूडेंट जो होते हैं उनका सब कुछ टाइम पे होता है, रिजल्ट भी टाइम पे, एग्जाम भी टाइम पे, उनको कोई दिक्कत नहीं होता, उनको नेशनल मीडिया भी कवरेज दे रही होती है। लेकिन nios बोर्ड के साथ ऐसा कुछ भी नहीं है, इनके साथ दोयम दर्जा का व्यवहार किया जाता है। आज भी किसी भी मीडिया वाले ने यह मुद्दा नहीं उठाया कि बच्चे वेट कर रहे हैं, 45 डेज में जो रिजल्ट आ जाना चाहिए था आज 55 डेज से ऊपर हो चुका है, रिजल्ट फिर भी डिक्लेयर नहीं किया गया है। और ये मुद्दा nios बोर्ड के अंदर जब सामने रखा जाता है तो बस यही कह दिया जाता है कि टेक्निकल इशू है, हम काम कर रहे हैं और जल्द से जल्द रिजल्ट को डिक्लेयर किया जाएगा। और ये चीज़ हम लास्ट वीक से सुनते आ रहे हैं। लेकिन जब आप सभी ने कमेंट्स करा और ये कमेंट्स सारे मैंने स्क्रीनशॉट सेंड किया जब मैडम सरोज शर्मा जी को, जो कि nios बोर्ड के चेयरपर्सन है, उन्होंने इस चीज़ को कंसिडर किया है। और जब आप सबने कमेंट्स करे कि हमारा फ्यूचर खराब कर दिया nios बोर्ड ने और ना जाने कितनी सारी प्रॉब्लम आप सभी को रिजल्ट ना डिक्लेयर किए जाने की वजह से झेलना पड़ रहा है, क्योंकि कई सारे बच्चों ने दूसरी जगह पर एडमिशन ले लिया है और उनका एडमिशन एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा जब तक ये ट्वेल्थ टेंथ का रिजल्ट ना आ जाए। तो nios बोर्ड को ये सोचना चाहिए कि आगे एडमिशन बंद ना हो जाए, ये रिजल्ट पहले ही डिक्लेयर कर देना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हो क्या रहा है भाई, तारीख पर तारीख मिलती है और जो स्टूडेंट्स का पेशेंस है वो टूट जाता है। तो मेरा काम होता है एडमिशन और एग्जामिनेशन डिपार्टमेंट में, लेकिन जब रिजल्ट की बात आती है तो रिजल्ट एवरी ईयर ऐसे डिले किया जाता है, इस पर कुछ ज़्यादा डिले कर दिया गया है। जब इसकी वजह जानने के लिए आज सत्रह तारीख को मीटिंग करी गई, इसके अंदर क्या बताया गया चलिए आपको मैं पहले ये बता देता हूँ। ये मैडम सरोज शर्मा जी हैं जो कि nios बोर्ड के चेयरपर्सन है। यहाँ पे एग्जामिनेशन ब्रांच और रिजल्ट ब्रांच के और जितने भी डिपार्टमेंट है उन सब के हेड यहाँ पे मौजूद थे। इसमें यह कहा गया अगर आप अक्टूबर सेशन के जितने भी बच्चे रहे हैं उनका पास परसेंटेज देखोगे तो वो काफ़ी डाउन रहा है और इसी ग्राफ को हमें ऊपर लेकर जाना है। अगर आप देखोगे यहाँ पे तो अक्टूबर सिक्सटीन के अंदर देखोगे तो सिर्फ थर्टी वन परसेंट बच्चे ट्वेल्थ क्लास के अंदर और टेंथ क्लास के अंदर सिर्फ 38 परसेंट बच्चे पास हुए थे। अक्टूबर 2021 में ट्वेल्थ के अंदर 32 परसेंट और टेंथ के अंदर 44 परसेंट। अगर आप देखोगे तो ये ग्राफ बहुत ज़्यादा नीचे है और सिर्फ भारत में नहीं, मैं ऑल ओवर वर्ल्ड की बात कर रहा हूँ। इतना लो ग्राफ किसी भी नेशनल बोर्ड का नहीं होता है, लेकिन nios बोर्ड का है। इसी चीज़ के ऊपर डिस्कशन किया गया ताकि किसी भी तरीके से कोशिश करके हम अपने इस पास परसेंटेज को बढ़ा सके। और यहाँ पे सबसे बड़ी good news madam Saroj Sharma ji की तरफ से ये है कि आपका रिजल्ट जो है वो इसी वीक में डिक्लेयर किया जाएगा, क्योंकि आज ट्यूसडे है जिस दिन मैं वीडियो बना रहा हूँ और इसी वीक में आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। मैडम जी के द्वारा यही कहा गया है ताकि जो बच्चे दो चार नंबर से भी रह जा रहे हो उनको हम पास करने की पूरी कोशिश करें, चाहे ग्रेस मार्किंग भी देना हो। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट यही करूंगा कि मैडम जी ने यहाँ पे कंफर्म कर दिया है कि इसी वीक में आपका रिजल्ट आएगा, तो आपको थोड़ा सा और पेशेंस रखना है अगर आपने इतना पेशेंस रख ही लिया है तो। क्योंकि मेरे दोस्त अब इसके बाद कोई ऑप्शन नहीं है। आप सबकी जितनी प्रॉब्लम्स होती है मैं उन सभी का स्क्रीनशॉट लेता हूँ और मैडम जी और nios के अधिकारियों के सामने रखता हूँ ताकि उसको जल्द से जल्द सॉल्व करवा सकूँ। इसी वीक आपका रिजल्ट आने वाला है, मैडम ने बिल्कुल कंफर्म कर दिया है। आप सभी व्हाट्सएप पे मैसेज कर रहे हो, कमेंट्स कर रहे हो, इसलिए मुझे आप सभी को बताना पड़ रहा है। मैं रिक्वेस्ट करता हूँ आप सभी से कि थोड़ा सा वेट कर लीजिए, मैडम जी ने यहाँ पे कंफर्म कर दिया है और आप सभी बहुत खुश होने वाले हो जैसे आपका रिजल्ट डिक्लेयर किया जाएगा। आप सभी के चेहरे की जो मुस्कान है यही देखने के लिए बस मैं तरस रहा हूँ। जैसे रिजल्ट आएगा सबसे पहले मैं चैनल पे आपको बता दूंगा, तो टेंशन नहीं लेना है। आप सभी जितने भी कमेंट्स थे मैडम जी के सामने मैंने रखा है ताकि जो रिक्वेस्ट है हमारी एक्सेप्ट की जाए। और ग्रेस मार्किंग तो कंपलसरी मिलना चाहिए। हर बार ऐसा कहा जाता है कि ग्रेस मार्किंग हम देंगे, कई बच्चों को कम दिया जाता है, कई बच्चों को ज़्यादा दे दिया जाता है। ऐसे में क्या होता है कि जो बच्चे एक दो नंबर से पास हो जाएंगे उनको भी एक दो नंबर नहीं दिया जाता है और इसी वजह से जो ग्राफ है nios बोर्ड का वो लो रह जाता है। रिक्वेस्ट मेरी बोर्ड से यही रही है और इस बार भी यही होगा और इस बार मैक्सिमम बच्चे पास हो, इसी चीज़ का ध्यान रखा जा रहा है। तो आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ प्लीज़ टेंशन बिल्कुल मत लीजिए, आपका भाई आपके साथ खड़ा है, आपको एक भी प्रॉब्लम नहीं आने दूंगा, ये गारंटी है मेरी। तो इतना वेट आपने कर ही लिया है तो ये कुछ ही समय की बात है, आपका रिजल्ट डिक्लेयर होने वाला है, टेंशन बिल्कुल मत लीजिए। और आप सबके चेहरे पे मुस्कान हो और ये ग्राफ ऊपर हो, इसकी पूरी कोशिश की जा रही है, इसमें पूरी टीम nios बोर्ड की लगी हुई है। अब जो मैं बताने जा रहा हूँ ये अक्टूबर 2022 और अप्रैल 2023 के सभी स्टूडेंट्स के लिए बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है। वो क्या है, आपने सुना है बुक फेयर जो प्रगति मैदान में लगता है दिल्ली के अंदर, nios बोर्ड के द्वारा फर्स्ट टाइम ऐसा हुआ है कि जॉब फेयर कंडक्ट करवाया गया है। nios बोर्ड के द्वारा जॉब फेयर एक प्रोग्राम चलाया गया है और इस प्रोग्राम को 20 जनवरी को लाइव यानी कि nios बोर्ड के हेड ऑफिस में किया जाएगा, जिसके अंदर nios बोर्ड की Class 10th और ट्वेल्थ क्लास के बच्चे पार्टिसिपेट कर सकते हैं। अगर आप 10th में हो या ट्वेल्थ में हो तो आप सीधे nios बोर्ड के हेड ऑफिस में जाइए और जॉब फेयर के अंदर पार्टिसिपेट कीजिए। अगर आपके अंदर वो सारी एलिजिबिलिटी होती है, आपके अंदर वो कैपेबिलिटी है, तो आप सभी को हेल्थ या पैरामेडिकल सेक्टर में, ऑटोमोबाइल सेक्टर में एंड IT sector के अंदर आपको जॉब ईजिली मिल जाएगा। तो nios बोर्ड के द्वारा ये जो प्रोग्राम चलाया गया है, इस प्रोग्राम के तहत nios बोर्ड के उन सभी स्टूडेंट्स को फायदा होने वाला है जो nios बोर्ड से पढ़ाई करके आगे निकलते हैं और 10th और ट्वेल्थ कंप्लीट करके जॉब की तलाश में होते हैं। nios बोर्ड ने उन बच्चों को कंसिडर किया है। तो इसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना होगा और आज ही इसकी लास्ट डेट है। और आज के दिन पूरी nios की टीम बहुत बिजी थी सिर्फ इस जॉब फेयर के लिए, ताकि स्किल वाली जॉब उनकी लग सके और अच्छा खासा पैसा वो अर्न कर सके। तो nios बोर्ड की वेबसाइट पर जाके आप इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। हंड्रेड रुपीज़ इसकी फीस रखी गई है और ये nios बोर्ड का हेड ऑफिस का एड्रेस है। तो बीस जनवरी को ये जॉब फेयर लगने वाला है, ग्यारह बजे जाना है आप सभी को। जो भी जाना चाहता है वो जा सकता है, बस वो nios का स्टूडेंट होना चाहिए, उसके पास nios बोर्ड का I card होना चाहिए। तो nios बोर्ड के द्वारा फर्स्ट टाइम ये किया गया है और आपको इसका पूरा बेनिफिट लेना चाहिए, मैं आपसे यही कहूँगा। इसी गुड न्यूज़ की वजह से nios बोर्ड के द्वारा बहुत काम किया जा रहा है और ये फर्स्ट टाइम हुआ है किसी बोर्ड के द्वारा जॉब फेयर कंडक्ट करवाया गया हो और nios बोर्ड के स्टूडेंट को इसका पूरा फायदा मिलने वाला है। और एक नोटिफिकेशन जारी कर कर जितने भी nios बोर्ड के एम्प्लॉयज़ हैं उनसे ये पूछा गया कि nios बोर्ड के क्या प्रॉब्लम्स है उनको बताइए। तो सभी एम्प्लॉयज़ ने एक एक करके अपने कमेंट्स दिए, अपने सजेशन दिए nios बोर्ड को। और मेरा यहाँ पे यही कहना था कि टाइम पे बुक्स मिले, टाइम पे एग्जाम और टाइम पे रिजल्ट आए, यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। अगर यही सॉल्व कर दिया जाए तो बच्चों की जो 99% टेंशन है वो अपने आप ही दूर हो जाएगी। nios बोर्ड के द्वारा अगर इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया जाता है तो अप्रैल 2023 के सभी स्टूडेंट्स को इसका बेनिफिट मिलने वाला है, क्योंकि उस टाइम पर रिजल्ट लेट किया जाता है तो कॉलेज के एडमिशन में दिक्कत आ जाती है और ये लेट नहीं कर सकते क्योंकि उस टाइम पे सीबीएसई बोर्ड के स्टूडेंट्स भी एडमिशन ले रहे होते हैं, तो इनके ऊपर पूरा प्रेशर होता है। अक्टूबर सेशन के बच्चों के पास कोई एग्जाम होता ही नहीं है, अक्टूबर के टाइम पे सिर्फ nios बोर्ड का ही एग्जाम चल रहा होता है, सीबीएसई बोर्ड का तो एग्जाम होता नहीं है। सीबीएसई बोर्ड का फाइनल एग्जाम तो भाई फरवरी मार्च में होने वाला है। इसी वजह से जो nios बोर्ड का प्रेशर वो नहीं बन पाता है। मेरी यहाँ पे पूरी कोशिश रहती है कि आपके कमेंट से मैं ही पूरा प्रेशर बनाऊं और इस वीडियो के बाद आपका जितने फ्रस्ट्रेशन है वो कमेंट्स बॉक्स में निकालिए, ताकि मैं इसका स्क्रीनशॉट लूँ और nios बोर्ड के अधिकारियों को दिखाऊं कि देख लीजिए जो रिजल्ट डिपार्टमेंट है वो कितना ढीला काम कर रहा है। इसी काम को जल्दी कर देने से कई सारे स्टूडेंट्स अपने ड्रीम कॉलेज के अंदर या ड्रीम जगह पर जाके वो एडमिशन ले सकते हैं। अगर रिजल्ट लेट आता है तो अक्टूबर सेशन के अंदर एग्जाम देने का कोई बेनिफिट नहीं है स्टूडेंट्स को। यही प्रॉब्लम मैंने बोर्ड के सामने रखी है। और एक गुड न्यूज नॉर्थ ईस्ट वाले स्टूडेंट्स के लिए कि नॉर्थ ईस्ट के अंदर nios बोर्ड का कोई रीजनल सेंटर नहीं है, बच्चों को असम जाना पड़ता है। लेकिन अब क्या किया nios बोर्ड ने सिक्किम की कैपिटल यानी कि गंगटोक के अंदर भी nios बोर्ड के द्वारा अपना एक रीजनल सेंटर ओपन कर दिया गया है। अब यहाँ पे अभी nios बोर्ड के ऑन डिमांड एग्जामिनेशन करवाए जाएंगे। और एक चीज़ यहाँ पे और आपको बताना है कि 27 जनवरी को मोदी जी के द्वारा परीक्षा पे चर्चा कर, कंडक्ट करवाया जाने वाला है और ये न्यूज़ अप्रैल 2023 के स्टूडेंट्स के बहुत काम आने वाली है और इसके अंदर nios बोर्ड के सभी स्टूडेंट्स इसके अंदर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। तो इसके लिए सिंपल इंडियन गवर्नमेंट के साइट पर जाकर इसके लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं ताकि आप क्वेश्चन भी पूछ सकें। बाकी अप्रैल 2023 के सभी स्टूडेंट्स के लिए ये बहुत जरूरी है। इकतीस जनवरी लास्ट डेट है और इससे पहले पहले आपको अपना TMA सबमिट करवा देना है। TMA मतलब जस्ट एक असाइनमेंट होता है और उसमें छः क्वेश्चंस आपको लिखना होता है। क्वेश्चन कहाँ मिलेंगे आप यहाँ पे देखिए डाउनलोड TMA, आपको अपनी आईडी लॉगिन करना है और डाउनलोड TMA पे क्लिक करके क्वेश्चन को डाउनलोड कर लीजिए और उसको लिखकर सिंपल अपलोड TMA पे अपलोड कर दीजिए। अगर आपने अभी तक TMA नहीं बनाया है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर आपको सोल्व TMA की पीडीएफ मिल जाएगी अप्रैल 2023 के लिए। आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कीजिए, ए फोर साइज की सीट में इसको लिखकर इसको स्कैन करके पीडीएफ बनाकर इसको सिंपल nios की वेबसाइट पे अपलोड कर दीजिए। कई बच्चे ये पूछ रहे सर इसका हमें फ्रंट पेज बनाना है या नहीं बनाना है, दैट्स अप टू यू, बना भी सकते हो नहीं बना सकते हो, क्योंकि ये आपके ही आईडी पे अपलोड किया जाता है, nios बोर्ड को पता चल जाता है। अगर आप फ्रंट पेज अटैच कर भी देते हो तो इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बाकी आप हैंड रिटन TMA डाउनलोड कर सकते हो। हैंड रिटन TMA का मतलब ये होता है कि जैसे इसको डाउनलोड करोगे आपको लिखना नहीं पड़ेगा, डायरेक्टली इसको अपलोड कर देना है। अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे लिखवा के अपलोड करवाना है तो आप हमारे TMA सर्विस पर डाउनलोड कर सकते हो। इसमें क्या करता है कि हम बच्चों के लिए TMA पहले लिखते हैं देन अपलोड करते हैं। तो सारी लिंक यहाँ पे अवेलेबल है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। अप्रैल 2023 के सभी स्टूडेंट्स के लिए 20 जनवरी से हम स्पेशल क्लासेस चला रहे हैं, जिसके अंदर अप्रैल 2023 के एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करवाने वाले हैं। वो क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं वो पहले ही आपको प्रिपेयर कर देंगे हम। तो प्लीज़ ऑनलाइन क्लास में ज्वाइन हो जाना। Booster classes just recorded classes है और प्रीमियम क्लासेस यहाँ पे आपको लाइव क्लासेस मिलती है।
मेरे और मेरी टीम के द्वारा आपको बिल्कुल इस तरीके से पढ़ाया जाता है ताकि आपको ऐसा लगे तो अरे भाई ये क्वेश्चन तो पढ़कर ही आया था, एग्जाम में आ गया। इस तरीके से आपको हम पूरा प्रिपेयर करवाते हैं। नोट्स को डाउनलोड कर लीजिए ताकि अच्छे तरीके से आप अपनी प्रिपरेशन कर सकते हो। जिसको बुक्स नहीं मिला है आप पोस्ट ऑफिस पे कांटेक्ट कीजिए और बुक्स को ले लीजिए, क्योंकि बुक्स को पोस्ट ऑफिस पर भेज दिया गया आपके एरिया की, वहाँ पे जाके अपनी बुक्स को ले सकते हो। लेकिन पहले आप स्टडी सेंटर पे पता कीजिए ताकि आपकी जो बुक्स है वो आपको वहीं से मिल जाए। अप्रैल 2023 के स्टूडेंट्स के लिए जो प्रैक्टिकल है वो मार्च में होगा। नेक्स्ट वीडियो में प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन पे लेकर आने वाला हूँ ताकि आपको बता दूं मैं कि कैसे प्रैक्टिकल बनाना है। बाकी पल पल की सारी अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन ऑन कर ले। ऐसे ही वीडियोस, ऑथेंटिक न्यूज़ आपको सिर्फ और सिर्फ इस चैनल पे ही मिलती है। अक्टूबर 2022 का रिजल्ट जल्द से जल्द इसी वीक में डिक्लेयर किया जाए और मोस्टली स्टूडेंट्स को पास किया जाए। ग्रेस मार्किंग कंफर्म करके अप्रैल 2023 के स्टूडेंट्स को भी इसका फायदा दिया जाए और मोस्टली स्टूडेंट्स पास हो। आपके चेहरे की मुस्कान यूं ही बरकरार रहे। मैं प्रभु से आपके उज्जवल भविष्य के लिए कामना करता हूँ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के अंदर। ये वीडियो कैसे लगी नीचे कमेंट बॉक्स में बताना और इस वीडियो को सभी जगह शेयर करना ताकि ये न्यूज़ सभी को पता चले। जय हिंद, जय भारत।